Hey guys, welcome back to my channel, this is beautiful you और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक मीशो हॉल देखिए ये जो मीशो हॉल होने वाला इसमें बहुत ही अच्छे प्यारे एलिगेंट से मैंने आपको प्यूटिफिल कुर्टा सेट दिखाए हैं आपको जो भी पसंद आता इसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा चलिए विडाउट विस्टिंग अनी टाइम वीडियो शुरू कर लेते हैं अबरासा दोस्तों मीशो आपके बारे में बताना चाहूंगे यहां पर आप खरीद भी सकते हैं और कुछ अर्ण भी कर सकते हैं घर बैटे जैसे आपने कुछ ओर्डर करना है और आपको उसको रिसेल करना है तो उसके लिए आपने क्या करना है कि आपने जो भी प्रोड़क्त लिया है उस पर आप मार्जन रख सकते हो इस वेबसाइट मेशो पर बहुत ही ब्यूटिफुल कुर्टा सेट ना कि सिफ कुर्टा सेट हैं बलकि आपको होम अप्लाइंस और बहुत सारी लेक्ट्रोनिक चीजे मिलती हैं तो मैंने यहाँ पर एक कुर्टा सेट सेलेक्ट किया और इसमें आपने साइज अपना लेना है उसके बाद आप और प्लेस कर सकते हैं अपने लिए कर रहे हैं तो नॉर्मल प्राइस जो भी एग्जेक्ट है वो लिख सकते हैं और अगर आपने दूसरे के लिए ओर्डर करना तो सब्सक्रावय एक किल नॉर्मल इसमें अपने प्लेशन आपंगे हैं इसमें एसाथ एम सारे प्लेशन आपको मिलते हैं तो यृॉप्स आप जियुह बहुत सारे ओप्शन में से चूंस अप कर सकते, मैशयो तबन ऐम ब्लेस करना बहुत easy है वास्ट द्लिवरी और साथ यह लोग अपनी सेफटी का भी पूरा ध्यान रखते हैं डिलीवरी के वक्त तो आप ट्राइ कर सकते हो अभी दिखा देते हैं सूट कलेक्शन ब्यूटिफल सा फ्रोजी सेट है वन अफ माई फेवरेट फ्रम दिस कलेक्शन जितने भी मैंने मंगाए हैं तो मैं इसमें जो स्पेशल पार्ट है वह इसका दुपट्टा तो वही मैं आपको पहले दिखाना चाहूंगी अदर्वाइस आप ट्रायाउन हॉल में साइट में देखते रहिएगा ये एक कॉटन का दुपट्टा है और इसके चारो तरफ वही कुर्टी के प्रिंट के साथ एक लैस दी गई है साथी साथ इसका जो सबसे प्लस पॉइंट है वो है इसके ये प्यूटिफुल टेजल्स जो की आपके जो सूट का लुक है उसको एकदब एक्ट्रैक्टिव बनाकर एक साइड अलग हटके दिखाते हैं आपके सूट को और इसका लैंथ भी बहुत ही ज्यादा प्यारा है इस दुपट्टे का बिल्कुल भी छोटा नहीं है अभी हम बात कर लेते हैं इसके प्लाजो की प्लाजो नहीं ये कॉटन का शरारा है बहुत ही अच्छे फैब्रिक में ये कॉटन का सूट है आप कहीं लोगों ने मुझसे कहीं बार कॉमेंट करके बोला है कि मीशो पे सू है कि वह कैसे है ये एक्जेक्ट वही सूट है जो की मॉडल ने पहना हुआ है और इसका जो प्राइज है वह बहुत ही रीजनिवल है अदर्वाइज स्किंप सूट में कोई कमी नहीं बहुत प्यारी कॉटन है अब आजाते हैं इसके कुर्टे पर हम तो जो कुर्टा है उस इसका जो नेक है मैं आपको क्लोज अप में दिखा देते हूं एक बार देखिए इसका नेक बहुत ही ब्यूटिफुल बना हुआ है बीट्स के साथ और इस पर जो कढ़ाई हो रही है न वो कम्पीलीट हैंड वर्क है लाइक पॉल्स के साथ तो ओवराल बोलना चाहती हूं यह सूट बहुत ब्यूटिफुल है डोंट मिस्ट इट इसको छोड़ियेगा नहीं पच्टाओ क्योंकि आने वाली गर्मियों में बहुत ही प्यारा रहेगा अभी बात कर लेते हैं हमारे दूसरे सैट की जो कि एक रियॉन फैब्रिक अनारकली सूट बहुत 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 ही जादा कमफर्टेबल सूट था यह जब मैंने इसको पहना इसमें आपको एक पैंट मलती है पैंट नहीं हम बोल सकते इस अलूज प्लाजो और लूज प्लाजो इसमें आपको मिल रही है यहाप पर इलास्टिक अवेरी गुड क्वालिटी उसके साथ ही हम बात कर लेते हैं इस अनारकली फ्रॉक की तो बहुत ही अच्छी लेंड है लेकिन मुझे थोड़ा यह लंबी लगी है तो लगता है बाद में कटवा कर दुबारा ठीक करा कर मुझे पहनना होगा अधर्वाइस इस वेरी गुड ओवरॉल क्वालिटी ऑफ दॉ प्रॉडक्ट तब यह और भी ज्यादा ब्यूटिफुल लगेगा अपी जितना लग रहा है उससे भी कहीं ज्यादा अभी इस पर आपको मिलता है एक प्योर का दुपट्टा जो कि जो इसमें कॉम्बिनेशन दिया गया है ना पैरेट ग्रीन कलरका इस ब्लू के साथ कम्प्लीटली या कुछ नहीं क्वालिटी वाइस दुपट्टा भी बहुत अच्छा है प्यॉर का दुपट्टा है बढ़ लेते हैं हमारे थर्ड सूट की बारे में देखो इस सूट को दिखाने से पहले में बोलना चाहती हूँ कि इसको आप मेरे से ले लेना बिल्कुल 100% ले लेना और आप फीज के फैन हो जाने वाले हो कलर कॉमिनिशन लुक वाइस एवरिवन आस्किंगे वाला पूछेंगे लोग आपसे कि वाय यार कहां से लिया है ये सूट और कोई यकीन नहीं करेंगा विकास सब लोग बोलता है मीशो पर जो दिखता है वह होता नहीं देखिए मुझ कि सूट को एक स्टैंडर्ड लुक देते हैं आपके लिए ठीक है इसमें इसमें नेक बना है और यहां पर फ्रेंट में आपको लगे हुए हैं बटन्स और ओवराल लैंथ बहुत प्यारी है बहुत ही प्यारी मानिक आप लेकर सोचों कि बहुत ही कमफटबल लिया है इसके दुपट्टे की तो दुपट्टा वह मैं जैसा पिक्चर में बलकी मैं सोच रही थी कि पिक्चर में ज्याद अच्छा नहीं था लेकिन जबूस सच में आया है दुपट्टा तो बहुत ही प्यारा इस बस मुझे ऐसा लगा कि शायद इस ग्रीन के जो जागा पिंक होता त यह एक Paix Happy यहाइँ आपको यह क्या चैनल कि स्कॉत चैनल इसमें पर लास्टिक दी गई है बीच में कले डली है और नीचे लगी है यह लैस और इस पर इस सकॉत के साथ अब कर्या मिल रहा है है यह एक अपको कलर का पुरता अब पर वर्क हुआ है मिरर वर्क बहुत ही प्यारा वर्क है यह मिरर का मैंने एक दूम मिरर्स लगे है छोटे-छोटे पूरे डिजाइन को कवर कर रहे हैं साथ इसमें डोरी दी गई है 3-4 इसकी स्लिप्स है और इसके अलावा जो यह वाइट कलर की डॉट्स दिख रहे हैं यह यह डिजाइन नहीं है इस अप्रिंट यह कड़ाई भी नहीं है और ओवरॉल बहुत ही कमफचबर अच्छा अले इन ब्यूटिफुल सा यह ड्रेस है मैं दिखा देती हूं आपको मैंने एक हैंडवर्क एरिंग मंगाये थे हैंडवर्क यानिकी हैं सॉरी मैंने हैंडमेड इरिंग्स मंगाये थे यह जो ब्यूटिफुल से आपको पिंग कलर की इरिंग्स नजर आ रहे हैं यह हैंडमेड है आप क्लोज अप में देखते रहे हैंगा इतना ब्यूटिफुल बने हुए हैं गर्जब यार मतलब किसी ड्रेस पर अगर आपको गले में भी कुछ नहीं इनको डालना खाली इनको डालनेना है तो तो आपसे चार लोग पूछने वाले कि यह ब्यूटिफुल मिररवक एरिंग्स आपने कहां से लिए और जो मैं आपको पिंक उरता ड्रेस दिखाया उस पर यह बहुत अच्छे चलेंगे तो मैं इनको जल्दी से पहनने वाली हू आपको इन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे आपके पास अगर सुझेशन के कोई भी कोड है तो आप मुझे दीजे नीचे मैं ज़रूर चेक करूंगी और वीडियो अबर आल अच्छे लगए लाइक करें कुछ भी चेक करना नहीं नीचे कर लिज